प्रिय विद्यार्थियों, मैं Ranvijay Pandey, Deoria senior secondary school Deoria के ऑनलाइन कक्षा में आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आइए आज हम लोग एकादश पाठ है, ग्यारहवां पाठ सावित्रीबाई फुले सावित्रीबाई फुले पाठ का वाचन करेंगे। इसमें देखेंगे कि शिक्षा हमारा अधिकार है। हमारे समाज में कई समुदाय इससे लंबे समय तक वंचित रहे हैं। उन्हें इस अधिकार को पाने के लिए लंबा संघर्ष करना पड़ा है। लड़कियों को और तो और ज़्यादा अवरोध झेलना पड़ता रहा है। प्रस्तुत पाठ इस संघर्ष का नेतृत्व करने वाली प्रातः रमण स्मरणीय प्रातः प्रातः स्मरणीय एवं अनुकरणीय महिला शिरोमणि सावित्रीबाई फुले के योगदान पर केंद्रित है। अर्थात उन्होंने स्त्री शिक्षा के लिए हमारे समाज में क्या योगदान दिया, उसी उन्हीं का जो है इस पाठ में वर्णन किया गया है कि किस प्रकार से जो है महिला शिक्षा के लिए इन्होंने संघर्ष किया। तो देखेंगे आज हम इसका वाचन करेंगे। तो कह रहे हैं, उपरि निर्मितम उपरि निर्मितं चित्रं पश्यत, इदं चित्रं कस्या कस्याचित् पाठशालाया वर्तते। इयं सामान्या पाठशाला न अस्ति। इयम् अस्ति महाराष्ट्रस्य प्रथमा कन्या पाठशाला। एका शिक्षिका गृहात् पुस्तकान् आदाय, गृहात् पुस्तकानि आदाय चलति। मार्गे कश्चित् तस्या उपरि धूलिं कश्चित् च प्रस्तरखण्डान् क्षिपति। परमं सा स्वदृढनिश्चयात् न विचलति। स्वविद्यालये कन्याभिः सविनोदम् आलपन्ति। क्षम्यताम्, आलप आलपन्ति स अध्यापने संलग्ना भवति। तस्या स्वकीयम् अध्य अध्ययनमपि अध्ययनम् अपि सहसैव प्रचलति। केयं महिला अपि यू यूयम् इमां महिला यूयम् इमां महिला जानी।
इयमेव महाराष्ट्रस्य प्रथमा महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले नामधेया। तो देखेंगे यहाँ स्वदृढ़ निश्चयात, एक बार फिर से इसका वाचन कर लेंगे कि क्षिपति परमं स स्वदृढ़ निश्चयात् ना विचलति स्वविद्यालये कन्याभिः सविनोदम् आलपन्तीं स अध्यापने संलग्ना भवति तस्या स्वकीयम् अध्या अध्ययनपि अध्ययनमपि सहसैव प्रचलति। केयं महिला अपि केयं महिला अपि यूयम् इमां महिला जानीत। इयमेव महाराष्ट्रस्य प्रथमा महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले नामधेया। जनवरी मासस्य तृतीये तृतीये दिवसे अठारह सौ इकतीस तमे ख्रीष्टाब्दे महाराष्ट्रस्य नय नायगावं नायगावं नाम नाम्नि स्थाने सावित्रीम् अजायत। तस्याः माता लक्ष्मीबाई पिता च खंडोजी इति अभिहितै अभिहितौ। नववर्षदेशीया सा ज्योतिबा फुले महोदयेन परिणीता। सोऽपि तदानीं त्रयोदशवर्षकल्पः एवम् आसीत्। यतो हि सः स्त्रीशिक्षायाः प्रबलः समर्थकः आसीत्। अतः देखिए, अतः सावित्र्या मनसि स्थिता अध्ययनम् अभिलाषा उत्साहं प्राप्तवती। इतः परं स साग्रहं साग्रहम् आङ्ग्लभाषायाः अपि अध्ययनं कृतवती। अठारह सौ अड़तालीस तमे ख्रीष्टाब्दे पुणे नगरे सावित्री ज्योतिबा महोदयेन सह कन्या कन्या कन्यां कृते प्रदेशस्य प्रथमं विद्यालयस्य आरभत। तदानीं सः केवलं सप्तदशवर्षीया आसीत्। अठारह सौ इक्यावन तमे ख्रीष्टाब्दे अस्पृश्य अस्पृश्यत्वात् तिरस्कृतस्य समुदायस्य बालिकानां कृते पृथक्तया तया अपरः विद्यालयः प्रारब्धः। सामाजिक कुरीतीनां सावित्री मुखरं विरोधम् अकरोत्। विधवानां शिरोमुण्डनस्य निराकरणाय सह साक्षात् नापितैः मिलिता। फलतः केचन नापिताः अस्यां रूढौ सहभागिताम् अत्यजन्। एकदा सावित्र्या मार्गे दृष्टं यत् कूपं निक्षा शीर्णवस्त्रावृता शीर्णवस्त्रावृताः तथा कथिता देखिए, एक बार फिर से इसको पढ़ लेंगे। सामाजिक कुरीतीनां सावित्री मुखरं विरोधम अकरोत् विधवानां शिरोमुण्डनस्य निराकरणाय स साक्षात् नापितैः मिलिता। फलतः केचन नापिता अस्याः रूढौ सहभागिताम् अत्यजन्। एकदा सावित्र्या मार्गे दृष्टं यत् कूपं निक्षा शीर्णवस्त्रावृता तथा कथिताः निम्नजातीयाः काश्चित् नार्यः जलं पातुं याचन्ते स्म। उच्चवर्गीयाः उपहासं कुर्वन्त्यः कूपात् जलोद्धरणम् अवारयन्। सावित्री एतत् अपमानं सोढुं न शक्नोत्। स ताः स्त्रियः निजगृहं नीतवती तडागं दर्शयित्वा अकथयत् च यत् यथेष्टं जलं नयत। सार्वजनिको अयं तडागः अस्मात् जलग्रहणे न अस्ति। जातिबन्धनं तया मनुष्याणां समानतया समानतायाः स्वतन्त्रतायाश्च पक्षः सर्वदा सर्वथा समर्थितः। महिला सेवा मंडल शिशु हत्या प्रतिबंध शिशु हत्या प्रतिबंध बंधक गृहम इदा इत्यादीनां संस्थानाम् अस्थापना अस्थापनायां फुले दंपत्योः अवदानं महत्वपूर्णं। सत्यशोधक मंडलस्य गतिविधिषु विधुषु अपि सावित्री अतीव सक्रिया आसीत्। अस्य मण्डलस्य उद्देश्यम् आसीत् उत्पीडितानां समुदायानां स्वाधि स्वाधिकारान् प्रति जागरणम् इति। सावित्री अनेका संस्था प्रशासन कौशलेन संचालितवती। दुर्भिक्षकाले प्लेग काले च स पीडिता पीडित जन जनानाम् आश्रयन्तम् अविरतं च सेवाम् अकरोत्। सहायता सामग्री व्यवस्थायै सर्वथा प्रयासं करोत्। महारोग प्रसार प्रसारकाले सेवारता स स्वयं असाध्य रोगेण ग्रस्ता अठारह सौ सत्तानवे तमे ख्रीष्टाब्दे निधनं गत। आगे देखें, आगे निधनं गत। एक बार फिर से इसको दे। सावित्री अनेका संस्थानं प्रशासन प्रशासन कौशलेन संचालितवती। दुर्भिक्ष काले प्लेग काले च सा पीड़ित जनानाम् आश्रयन्तम् अविरतं च सेवाम् अकरोत्। सहायतां सामग्री सहायता सामग्री व्यवस्थायै सर्वथा प्रयासम अकरोत्। महा महारोग प्रसार काले सेवारता सा स्वयं असाध्य रोगेण ग्रस्ता अठारह सौ सत्तानवे तमे ख्रीष्टाब्दे निधनं गता। साहित्य रचनाया अपि सावित्री मह महीयते। तस्याः काव्य संकलन संकलनद्वयं वर्तते। काव्य काव्यफुले सुबोध रत्ना सुबोध रत्नाकर च इति। चेति लिखा हुआ है, इसको पढ़ा जाएगा, विच्छेद करके पढ़ेंगे तो च इति। चेत भारत देशे महिला महिलोत्थानस्य गहना बोधया बोधाय सावित्री महोदया जीवनचरितम् आवश्यकम् अध्येतव्य अध्येतव्यम। इस प्रकार जो है आप लोगों का यह पाठ समाप्त हुआ। जो क्लिष्ट प्रश्न होंगे, क्लिष्ट शब्द होंगे, उसको एक बार फिर से हम देखेंगे। शिशु हत्या प्रति प्रतिबंधक गृहम प्रशासन कौशलेन संचालितवती दुर्भिक्ष। इस प्रकार आप लोग जो है पूर्ण मनोयोग से इस पाठ का अध्ययन करेंगे और जहाँ ना समझ में आएगा फ़ोन करके, व्हाट्सअप करके आप पहुँच सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को।